Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे all India bar examination 17 exam form के बारे में। और जैसा कि आपको पता है कि aibe फॉर्म में करेक्शन का जो लिंक है वो एक्टिवेट हो गया है। अगर फॉर्म में आपने कुछ गलत भर दिया है, गलतियाँ कर दी हैं, तो उसमें आप सुधार सकते हैं, फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। लिंक एक्टिवेट हो गया है। इस बारे में मैं फर्दर जो है आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि कैसे आपको जो है करेक्शन करना है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके फॉर्म में ये गलती है तो फॉर्म में आपका सुधार नहीं होगा, और सुधार न होने की वजह से क्या आपका फॉर्म रद्द होगा, इसके बारे में बीसीआई को ही निर्णय लेना है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना जानेंगे कि कौन सी ऐसी आपने गलती की है जिसको आप सुधार नहीं सकते हैं, यानी कि ऐसी गलती जिसको सुधार जिसको सुधारने के लिए बीसीआई ने आपको मौका नहीं दिया है, यानी कि उसमें करेक्शन नहीं कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे कॉलम हैं, कौन-कौन सी ऐसी प्रविष्टियाँ हैं जिसमें आप सुधार नहीं सकते हैं, जिसमें सुधार करने का मौका आपको बीसीआई ने नहीं दी है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही साथ वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो पे लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि कौन सी ऐसी गलती जिसे आपने की है और उस गलती को सुधारा नहीं जा सकता है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि, कि आप जो है लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल, डाल के अपना अकाउंट ओपन करेंगे। तो सबसे पहला जो इंटरफेस ओपन होगा ये इस तरीके से होगा। यहाँ पे देखिए जो रजिस्ट्रेशन वाला, ये रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन वाला जो कॉलम है पहले नंबर पे, इसमें आप कोई सुधार नहीं कर सकते हैं। उसके बाद देखिए basic details, education details, document upload, तो इन तीनों में आप जो है सुधार कर सकते हैं, लेकिन कहाँ कहाँ आप नहीं कर पाएंगे, इसमें भी कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ पे आप सुधार नहीं कर पाएंगे, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन में आप बिल्कुल करेक्शन नहीं कर सकते हैं, कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन के समय आपने जो भी नाम यहाँ पे फिल किया था इसमें कोई करेक्शन नहीं होगा, तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। कैटेगरी जो आप भरा था इसमें कोई करेक्शन नहीं होगा, यानी जनरल भरा है तो जनरल ही रहेगा। सेक्स यानी मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर जो भी आपने भरा है इसमें भी करेक्शन नहीं होगा। नेक्स्ट है डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी, इसमें भी जो है करेक्शन नहीं होगा।
अगला है इनरोलमेंट नंबर, यानी कि इनरोल नंबर, इनरोलमेंट नंबर जो भी आपने यहाँ पे भर दिया है रजिस्ट्रेशन के टाइम, उसमें जो है कोई करेक्शन नहीं होगा। यानी जो रजिस्ट्रेशन के टाइम आपने इनरोलमेंट नंबर भरा था, अगर गलत भी भर दिया है तो इसमें करेक्शन नहीं है, करेक्शन नहीं होगा, करेक्शन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन जो है बीसीआई के द्वारा करेक्शन का नहीं दिया गया है। उसके बाद से स्टेट बार काउंसिल, यानी किस स्टेट के बार काउंसिल में आप इनरोल्ड हैं, अगर फॉर्म में आपने फर्स्ट टाइम जो भरा था तो इसमें भी करेक्शन नहीं होगा, नहीं होगा। अगर आपने गलत भी भर दिया है तब भी इसमें करेक्शन नहीं होगा। कैंडिडेट टाइप फ्रेश हैं या रिपीटेड हैं तो इसमें भी करेक्शन नहीं होगा। डेट ऑफ बर्थ में भी करेक्शन नहीं होगा, मोबाइल नंबर में भी करेक्शन नहीं होगा, अल्टरनेट मोबाइल नंबर पे भी करेक्शन नहीं होगा। उसके बाद से यहाँ पे देखिए ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, तो ईमेल एड्रेस में भी करेक्शन नहीं होगा। यानी कि कहने का मतलब ये है जो रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन है, जो फर्स्ट स्टेप, इसमें अगर आपने कोई गलती कर दी है तो इसमें करेक्शन नहीं होगा। यानी यहाँ पे आपको आपकी गलती सुधारने का मौका नहीं दिया गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अदर डिटेल्स में। अगर आपने चॉइस आपको क्वेश्चन पेपर लैंग्वेज चूज कर लिया है, पहले हिंदी चूज कर लिया है या इंग्लिश चूज कर लिया है और उसमें आप करेक्शन चाहते हैं तो इसमें भी करेक्शन नहीं होगा। टेस्ट सेंटर अगर आपने फिल कर दिया है, जो भी पहले फॉर्म में फिल किया था, अगर उसमें आप चेंजेस चाहते हैं, बदलाव चाहते हैं तो ये भी नहीं सुधार होगा। तो ये चीज़ें जो मैं आपको बताया हूँ इसमें आप बिल्कुल करेक्शन नहीं कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन में करेक्शन नहीं होगा, टेस्ट सेंटर में करेक्शन नहीं होगा और चॉइस ऑफ क्वेश्चन पेपर में करेक्शन नहीं होगा।